Hey kids, welcome back to Magnet Brains. मैं हूं खुशी भटनागर और आज हम पढ़ने वाले हैं आपकी class 2 hindi की Worksheet. कौन से चैप्टर की? Chapter नंबर 9 की, जिसका नाम है बुलबुल। तो जो एक चिड़िया होती है जिसका नाम होता है, पक्षी होती है, उसी पक्षी का नाम है बुलबुल, जिसके ऊपर हमने एक पाठ पढ़ा था, उसके बारे में पढ़ा था इस चैप्टर में हमने कि बुलबुल कैसी होती है, उसका रंग कैसा होता है, वो किस तरह से अंडे देती है, कितने अंडे देती है, कैसा घोंसला बनाती है, किन चीज़ों का इस्तेमाल करके घोंसला बनाती है, क्या खाती है, ये सब चीज़ें हमने पढ़ी हैं। अब हम अपनी Worksheet में इसी की एक्सरसाइज के थ्रू हम पूरी चीज़ें दोबारा रिवाइज करने वाले हैं। ठीक है, तो Worksheet की एक्सरसाइज हेल्प करती है कि चैप्टर रिवाइज, कि आपका चैप्टर जो है Worksheet की exercise help to revise the chapter, आपके चैप्टर पूरा रिवाइज हो जाए, इसमें हेल्प करती है आपकी Worksheet. ठीक है, तो इसी के साथ हम रिवीजन यानी कि Worksheet को स्टार्ट करते हैं और पहली एक्सरसाइज पे आते हैं। पहली एक्सरसाइज क्या है? खालिस्तान भरो। खालिस्तान भरने के लिए हमें ये एक बॉक्स दिया हुआ है, बॉक्स में कुछ शब्द दिए हुए हैं, उन शब्दों को चुनकर हमें खाली जगहों पे भरना है सही सही। ठीक है, जैसे कि बुलबुल की पूंछ के नीचे वाली जगह डैश होती है, किस रंग की होती है वह हमें बताना पड़ेगा, तो लाल रंग की होती है। ठीक है, बुलबुल डैश आवाज में बोलती है, कैसी आवाज में बोलती है? लाल रंग हो गया, बुलबुल ऊंची आवाज में बोलती है। ठीक है, किस आवाज में बोलती है? ऊंची आवाज में, यानी तेज जोर से बोलती है। बुलबुल पीपल या बरगद के पेड़ पर डैश ढूंढकर खाती है। क्या ढूंढती है इन पे? कीड़े ढूंढती है और कीड़े ढूंढ के वह खा लेती है। ठीक है, बुलबुल का डैश अंदर से एक सुंदर कटोरे जैसा होता है। क्या होता है? घोंसला। घोंसला जो होता है वो ऐसा लगता है उसका एक सुंदर कटोरे जैसा लगता है। ठीक है, बुलबुल के अंडे हल्के डैश रंग के होते हैं। किस रंग के? गुलाबी, हल्के गुलाबी रंग के होते हैं। कैसे होते हैं? हल्के गुलाबी रंग के होते हैं। ठीक है, तो हमने बहुत ही आसानी से सारे शब्दों को चुनकर सही जगह पे लिख दिया। जैसे कि बुलबुल की पूंछ के नीचे वाली जगह लाल होती है, बुलबुल ऊंची आवाज में बोलती है, बुलबुल पीपल या बरगद के पेड़ पर कीड़े ढूंढकर खाती है, बुलबुल का घोंसला अंदर से एक सुंदर कटोरे जैसा होता है, बुलबुल के अंडे हल्के गुलाबी रंग के होते हैं। तो हमने खालिस्तान भर लिए किसको? इन शब्दों को चुनकर। ठीक है, चलो ये हो गया। अब हम बढ़ते हैं अगले एक्सरसाइज पर। प्रश्नों के उत्तर दो। बुलबुल की पूंछ कैसी होती है? तो बुलबुल की पूंछ कैसी होती है बताइए? बुलबुल की पूंछ जो होती है आपकी लंबी और अगर हम देखें तो हल्की सी सफ़ेद रंग की भी होती है। तो पूंछ जो होती है वह पूंछ सफ़ेद रंग की होती है। बुलबुल की पूंछ किस रंग की होती है? सफ़ेद रंग की होती है। किस रंग की? सफ़ेद रंग की होती है। ये हम पढ़ चुके हैं। अब रिवीजन होना स्टार्ट हो गया आपका कि पूंछ का रंग हमें पता चल गया किस रंग का होता है, सफ़ेद। ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं। आगे है सिपाही बुलबुल कैसी होती है? तो सिपाही बुलबुल का क्या होता है? सिपाही बुलबुल की सिपाही बुलबुल, सिपाही बुलबुल की कैसी होती है? सिपाही बुलबुल के के सिर पर सिर पर काले रंग की क्या होती है? काले रंग की कलगी होती है, काले रंग की कलगी होती है। उन्हीं को हम सिपाही बुलबुल कहते हैं। कैसी होती है? काले रंग की कलगी होती है, उन्हीं को हम सिपाही बुलबुल कहते हैं। सिपाही बुलबुल हम किसे कहते हैं? जिनके सर पर काले रंग की कलगी हो, जिनके सिर पर काले रंग की कलगी हो। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। बुलबुल अपना घोंसला कैसे बनाती है? तो बुलबुल अपना घोंसला कैसे बनाती है? सूखी सूखी घास और छोटे पौधे से बनाती है। कैसे बनाती है? सूखी घास और छोटे पौधों की मदद से वह अपना सुंदर सा घोंसला बनाती है। सूखी घास और छोटे पौधे की मदद से। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। बुलबुल के अंडे किस रंग के होते हैं? तो बुलबुल के अंडे किस रंग के होते हैं? हल्के। बुलबुल के अंडे किस रंग के होते हैं? हम देखेंगे तो हल्के गुलाबी रंग के होते हैं। एक सेकेंड। हम्म, तो बुलबुल के अंडे किस रंग के होते हैं? हल्के गुलाबी रंग के होते हैं।
हल्के, ये हमने पढ़ा हुआ है, गुलाबी रंग के होते हैं। कैसे रंग के होते हैं? हल्के गुलाबी रंग के होते हैं। किस रंग के होते हैं अंडे उसके? हल्के गुलाबी रंग के अंडे होते हैं बुलबुल के। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है बुलबुल अपने घोंसले को किन चीजों की मदद से बनाती है? तो वही हो गया सूखी घास और छोटे पेड़ पौधों की मदद से बनाती है। हमने देख चुके हैं इसलिए हम दोबारा नहीं लिख रहे हैं। फिर है सही और गलत के निशान। तो आपको वाक्य को पढ़ना है, जो सही लगे उस पर सही का निशान लगाना है, जो गलत लगे उस पर गलत का निशान लगाना है। ठीक है, वाक्य को पढ़ेंगे, कहानी को याद करेंगे, फिर निशान लगाएंगे। बुलबुल की पूंछ के नीचे वाली जगह लाल रंग की होती है। जी हाँ, ये बिल्कुल सही है। बुलबुल बहुत धीमी आवाज में बोलती है, क्या ये सही है? नहीं, बुलबुल तो बहुत ऊंची आवाज में बोलती है, ये गलत है। सिपाही बुलबुल के सिर पर कलगी होती है, ये बिल्कुल सही है कि जो सिपाही बुलबुल रहती है उसे पहचानती है हम कैसे, क्योंकि उसके सर पर कलगी रहती है। बुलबुल एक बार में आठ या दस अंडे देती है, क्या यह सही है? नहीं, बुलबुल एक बार में दो या तीन अंडे देती है, आठ या दस नहीं। बुलबुल कीड़े, सब्जी और फल खा लेती है। बुलबुल कीड़े भी खा लेती है, सब्जी भी खा लेती है और फल भी खा लेती है। जी हाँ, बुलबुल ये सभी चीजें खा लेती है। ठीक है, तो हमारे सही गलत तो बहुत आसानी से हो गए। अब हम आगे बढ़ते हैं। आगे है उदाहरण के अनुसार वचन बदलो। फिर से हम समझ चुके थे, एक वचन बहुवचन हमने समझा था, कुछ क्वेश्चन भी किए थे एक वचन पे और बहुवचन पे। ठीक है, अब अगर हम एक वचन और बहुवचन की बात करें तो ये हो जाता है कि जैसे कि यहाँ पे देखें कीड़ा, कीड़ा क्या है, ये है एक वचन। वहीं पे एक से ज्यादा होते हैं तो हो जाता है बहुवचन, एक से अधिक तो बहुवचन। तो एक से अधिक अगर होंगे, चार होंगे तो हम चार कीड़ा नहीं बोलेंगे, क्या बोलेंगे, चार कीड़े हैं। अगर एक से अधिक हैं तो वो बहुवचन कहलाता है और चार कीड़े नहीं बोलेंगे, चार कीड़े बोलेंगे, चार कीड़ा नहीं बोलेंगे कि वहां चार कीड़ा चल रहे हैं, ऐसे बोलेंगे नहीं, वहां चार कीड़े चल रहे हैं। वचन को बदलना पड़ेगा जब एक से ज्यादा संख्या हो जाती है। एक से ज्यादा संख्या होने पर हम वचन को बदल देते हैं। ये एक उंगली है, ठीक है, अब ये तीन उंगलियां हैं, ठीक है, तीन उंगली नहीं बोलेंगे, तीन उंगलियां हैं, ठीक है। तो जब भी वचन बदलता है तो शब्द को बोलने का तरीका भी बदलता है। वचन कैसे बदलता है, एक चीज तो एक वचन, एक से थोड़ी भी बड़ी तो वो हो जाता है बहुवचन, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे हो गया कीड़ा कीड़े।
ठीक है, कटोरा। अब आपको लिखने का तरीका तो पता ही है कैसे लिखते हैं। लिखने का तरीका हमारा है वही आखिरी अक्षर वाला। अगर आखिरी अक्षर में ई की मात्रा नहीं है तो न मामूली सी बात है, बस एक ही मात्रा लग जाएगी आखिरी अक्षर में। ठीक है, जैसे कि कटोरा, कटोरे का आखिरी अक्षर है र, तो हम क्या लेंगे, कटोरे। ठीक है, घोंसला, घोंसले का आखिरी अक्षर है ला, ई की मात्रा तो नहीं है तो क्या कर देंगे, घोंसले। ठीक है, मिठाई, मिठाई में ई है तो ये क्या हो जाएगा, मिठाइयाँ। जहां पे ई आ जाता है वहां लग जाता है य, तो हम लिख देंगे इसको मिठाइयाँ। ठीक है, बिंदी, अब बिंदी में फिर से आ गया है ई, तो वापस से ये क्या हो जाएगा, बिंदियां। ठीक है, टोपी, टोपी में फिर से ई आ गया, अब ये हो जाएगा टोपियां। फिर है अंडा, अंडे में ई है नहीं, तो ये हो जाएगा एक ही मात्रा लग जाएगी, हो जाएगा अंडे। फिर है सब्जी, सब्जी में फिर से आ गया ई, तो ये हो जाएगा सब्जियां। ठीक है, तो जहां पे ई आता है वहां लग जाता है य, और जहां पे ए जहां पे कोई ई नहीं रहता वहां पे लग जाता है एक ही मात्रा, सिर्फ एक से अनेक करने के लिए। ठीक है, यानी वचन बदलने के लिए सिर्फ देखना क्या है, आखिरी अक्षर, आखिरी अक्षर क्या है उस हिसाब से हमें वचन को किस तरह से लिखना है हमें समझ में आ जाता है तुरंत। ठीक है, तो ये एक्सरसाइज हो गई, इसे लिख लें वीडियो को रोक के, फिर ही आगे बढ़े। चलिए अब बढ़ते हैं आगे और देखते हैं अगली एक्सरसाइज को। अगली एक्सरसाइज है विलोम या उल्टे शब्द। विलोम शब्द यानी होता है उल्टे, उल्टे यानी विलोम। ठीक है, तो हम उल्टे शब्द लिखते हैं, जैसे कि खुश का दुख, जैसे रोने का हंसना, जैसे सुबह का शाम। ठीक है, तो वैसे ही हम उल्टे शब्द लिखेंगे, इसकी भी प्रैक्टिस कर चुके हैं, तो लिख लेते हैं फटाफट। तेज धीरे, ऊंची तो हम बोलेंगे नीची। ठीक है, डर तो बोलेंगे निडर, आज तो हो जाएगा कल। फिर क्या है, सूखी, तो सूखी क्या हो जाएगा, गीली। पतली, पतली का क्या हो जाएगा, मोटी। अच्छा, अच्छे का बुरा। रात दिन। ठीक है, तो हमने सबके विलोम शब्द लिखे, ऊंची का नीची, डर निडर, आज कल, सूखी गीली, पतली मोटी, अच्छा बुरा, रात दिन। ठीक है, चलो अब बढ़ते हैं आगे।
अगली एक्सरसाइज पे। अगली एक्सरसाइज है बुलबुल के बारे में पाठ के आधार पर ही उत्तर लिखने हैं वापस से। क्या है प्रश्न? बुलबुल की पूंछ का सिरा किस रंग का होता है? तो बुलबुल की पूंछ का सिरा सफेद रंग का होता है। ठीक है, तो हम लिख देते हैं सफेद। किस रंग का होता है? सफेद रंग का होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। बुलबुल की आवाज कैसी होती है? तो अब बुलबुल की आवाज ऊंची होती है। ठीक है, कैसी होती है? बुलबुल की आवाज ऊंची यानी तेज होती है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। बुलबुल क्या खाती है? तो बुलबुल बहुत सारी चीजें खाती है। बुलबुल खाती है कीड़े मकोड़े, तो कीड़े कीड़े खाती है, फल खाती है, सब्जी खाती है, और क्या खाती है? फल खाती है, सब्जी खाती है, और भी मटर खाती है, मटर के बीज हो या अमरूद हो, ये सब भी जो है हमारी बुलबुल है वो बहुत खाती है। ज्यादातर कीड़े फल सब्जी खाने को से ज्यादा मिलते हैं। ठीक है, तो बुलबुल कीड़े फल सब्जी ज्यादातर खाती है। आगे बढ़ते हैं। एक बार में बुलबुल कितने अंडे देती है? तो हमने देखा था एक बार में बुलबुल दो या तीन, दो या तीन अंडे देती है। एक बार में बुलबुल कितने अंडे देती है? दो या तीन अंडे देती है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। सिपाही बुलबुल की क्या निशानी होती है? तो हमको पता है सिपाही बुलबुल के सिर पर काले रंग की कलगी होती है। तो उसके उसके सिर पर काले रंग की क्या होती है? काले रंग की कलगी होती है। सिपाही बुलबुल के सर पे काले रंग की कलगी होती है। ठीक है, किस रंग के? काले रंग की कलगी होती है, उसे हम कहते हैं सिपाही बुलबुल, वह उसकी निशानी होती है। आगे बढ़ते हैं। आगे क्या है? बुलबुल का घोंसला कैसा होता है? तो सुंदर कटोरे जैसा, वह अंदर से अंदर से सुंदर कटोरे जैसा होता है। कैसा होता है? अंदर एक सुंदर कटोरे जैसा दिखता है बुलबुल का घोंसला। कैसे दिखता है? सुंदर कटोरे जैसा। ठीक है, किसका घोंसला? बुलबुल का घोंसला, जो वो किससे बनाती है? सूखी घास, छोटे पेड़ पौधों से बनाती है। ठीक है, ये भी हो गया। अब हम बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है, क्या बुलबुल हम लोगों से डरती है? तो बुलबुल, हर चिड़िया हमसे थोड़ा बहुत तो डरती है, उसी तरह बुलबुल भी हमसे थोड़ा बहुत डरती है। ठीक है, बुलबुल के शरीर व सिर किस रंग के होता है? तो जो बुलबुल का शरीर होता है, शरीर भूरे रंग का होता है, शरीर होता है भूरे रंग का। वहीं पे जो सिर होता है, सिर होता है काले रंग का। जो शरीर होता है वह भूरे रंग का होता है और जो सिर होता है वह काले रंग का होता है। जो शरीर होता है वो भूरे रंग का होता है और जो सिर होता है वह काले रंग का होता है। ठीक है, सिर और शरीर में यही अंतर होता है। आगे है उनके अर्थ से आपको उनके शब्दों को अर्थ से मिलाना है। जैसे तरीके का हम दूसरा शब्द भी बोल सकते हैं उपाय। मैंने यह तरीका निकाला, मैंने यह उपाय निकाला, एक ही बात है, दोनों के शब्दों का मतलब एक ही है। ठीक है, जैसे कि कलगी, कलगी का मतलब होता है चोटी, ठीक है, जो सर पे होती है। सिरा, सिरा यानी किसी भी चीज का किनारा, सिरा यानी किसी भी चीज का किनारा। काफी, काफी यानी बहुत ज्यादा, काफी यानी बहुत। सरल, सरल मतलब आसान, सरल मतलब आसान होता है। ठीक है, तो हम यहाँ आसान से मिला देंगे। ठीक है, तो तरीका मतलब उपाय, कलगी मतलब चोटी, सिरा मतलब किनारा, काफी मतलब बहुत और सरल मतलब आसान। ठीक है, तो हमने उनके मतलब से जोड़ी बना दी है। एक बार ये आप भी कोशिश करेंगे। अब आपको कोशिश करनी है, थोड़ा सा पीछे जाके चेक करना है कि आपने सही किया कि नहीं, और फिर आगे बढ़ना है मेरे साथ। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बुलबुल के चित्र में रंग भरते हैं। तो ये बुलबुल का चित्र है, अगर आपके पास चित्र नहीं है तो इसी चित्र को देख के चित्र बनाएं और फिर उसमें सुंदर सुंदर जिस तरह के रंगों की बात हुई है कि सिर में काला रंग, शरीर में भूरा रंग, पूंछ में सफेद रंग, इस तरह के रंग भरें। ठीक है, चलिए इसी के साथ हमारी Worksheet होती है खत्म। और अगर आपको कोई भी चैप्टर, कोई भी टॉपिक नहीं मिल रहा है क्लास वन का, तो आपको क्या करना है, आपको जाना है गूगल पे, टाइप करना है Magnet Brains dot com, search करना है, आपके सामने वेबसाइट ओपन हो जाएगी। नीचे आपको ढेर सारी क्लासेस गिवन है, आप अपनी क्लास को देख के उस पर क्लिक कीजिए। क्लास वन पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे, क्लास वन के जितने भी सब्जेक्ट्स हो चुके हैं वो आपको वहाँ दिखने लगेंगे। जैसे इंग्लिश, इंग्लिश ग्रामर, हिंदी आपको यहाँ दिख रहा है।
उसके नीचे लिखा है वॉच नाउ, आप वॉच नाउ पे क्लिक कीजिए। जैसे ही आप वॉच नाउ पे क्लिक करेंगे आपके सामने रिमझिम बुक जो है वो सामने आ जाएगी। उस पर क्लिक कीजिए तो आपके सामने सारे चैप्टर्स खुल जाएंगे। जो भी चैप्टर आपको देखना है उस पर क्लिक कीजिए तो वीडियो जो है वो सामने स्टार्ट हो जाएगा। तो इसी तरीके से आसानी से आप कोई भी कविता, कोई भी कहानी बहुत आसानी से रिमझिम बुक की ऐसे ढूंढ सकते हैं। ठीक है, तो इसी के साथ हमारा जो चैप्टर है उसकी जो Worksheet है वो होती है ख़त्म। अभी भी चैप्टर्स आपके बचे हुए हैं, उन सब की Worksheet हमें ख़त्म करनी है। साथ में मिलकर हम साथ में सभी की Worksheet करेंगे। बस तब तक के लिए आपको देखते रहना है Magnet Brains और करते रहना है लाइक, सब्सक्राइब और शेयर। Thank you.